आपको और आपके पूरे परिवार को पढ़ाई विद गुरूचिला की तरफ से दिवाली की धेरोशुपकाई इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं कैसे हम सबकी दिवाली को रोशन कर सकते हैं एंड सबकी दिवाली को हम कैसे हैपी दिवाली में कनवर्ट कर सकते हैं तो आप देखते रहे इस वीडियो को और ट्राइ कीजिए कि हम सबकी दिवाली को रोशन बना सकें जिस प्रकार से दीपक बिना किसी भेद भाव के हर तरफ अपना प्रकाश बिखेरता है उसी प्रकार से हमें दूसरों की दिवाली को रोशन करने का प्रयास करना चाहिए और ट्राय करना चाहिए कि हमारी वजह से किसी को कोई तकलीफ न हो कुछ बातों को ध्यान में रखकर हम औरों की दिवाली को भी रोशन कर सकते हैं ट्राय करिये कि दिवाली के मौके पर किसी जरूरत मंद को मदद कर सकें और उसके चहरे पर भी एक हल्की सी मुस्कान ला सकें आपकी थोड़ी सी मदद से उसकी दिवाली आसानी से रौसन हो सकेगी बच्चों और घर परिवार के अन्य लोगों को समझाएं कि वे तेज आवाज में म्यूजिक सिस्टम वे टीवी आदी ना चलाएं इससे ना केवल दुहनी प्रदूशन कम होगा बलकि आपके आस पडोस में रहने वाले छोटे बच्चों और बुजर्गों को किसी परकार की ऐसुविदा नहीं होगी भले ही आपके शहर में पठाके आदी चलाने से रोखो लेकिन ट्राए करें कि कम से कम आतिस बाजी करें इससे ना केवल प्रदूशन कम होगा बलकि पैसो की भी बचत होगी ये भी ध्यान रखें कि आपके किसी बिहेवियर की वज़े से किसी का दिल ना दुखने पाए अपने रिलेटिव्स एंड अपने फ्रेंड्स आदी से बात करने या मिलने की कोशिश करें जिनसे लंबे समय से बात या मुलाकात नहीं कर पाएं हैं माता लक्षमी के स्वागत के लिए मिट्टी के पारम पारिक दियों का इस्तमाल करें इससे ओरों की दिवाली रोशन हो सकेगी सो इस तरह आप करिए सब की दिवाली को रोशन और कहिए सभी को हैपी दिवाली सो इसी के साथ आप सभी को एक बार और पढ़ाई विद गुरूचिला की तरब से सभी को दिवाली की हार देख बढ़ाई और शुब कामना है स्टे हॉम, स्टे सेफ, स्टे इंडोर्स जस्ट इंजॉय यूर स्पेशल डे, स्पेशल फेस्टिवल हैपी दिवाली